दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जो बिल्कुल ऑल इन वन एप्लीकेशन है। स्क्रीन पर दोस्तों आप ऊपर देख सकते हैं, अगर आप इस एप्लीकेशन का यूज करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, मोबाइल का रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लोन की सुविधा भी मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन में अपने लिए पर्सनल लोन भी ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको पे लेटर की सुविधा मिलती है और इसके अंदर दोस्तों आपको तीस हजार तक का क्रेडिट लिमिट मिलता है और इस लिमिट को आप यूज करके एक लाख प्लस ब्रांड के साथ शॉपिंग कर सकते हैं और ईएमआई की भी सुविधा आपको मिलती है। तो दोस्तों आपने देख लिया कि यहाँ पे आपको पे लेटर की सुविधा मिलती है, तीस हजार तक का आपको यहाँ पे लिमिट मिल सकता है और उस लिमिट को आप यूज करके पे लेटर में आप करवा सकते हैं, ईएमआई पे भी करवा सकते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन को आप दो तरीके से यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे अपने बैंक अकाउंट को लिंक करके आप पेमेंट वगैरह कर सकते हैं, मोबाइल का रिचार्ज वगैरह कर सकते हैं। या तो दूसरा तरीका दोस्तों आपको यहाँ पे एक जिप अकाउंट क्रिएट करना होता है, जिसके अंतर्गत दोस्तों आपको पे लेटर की सुविधा मिलती है, जहां पे आपको अप टू थर्टी थाउजेंड का यहाँ पे क्रेडिट लिमिट मिलता है। पंद्रह दिनों का आपको समय दिया जाता है। आप जो भी यहाँ पे ट्रांजेक्शन करते हैं, सामान वगैरह परचेज करते हैं तो पंद्रह दिनों के आप अंदर चुकाते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे जीरो परसेंट इंटरेस्ट देना होता है। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों मान के चलिए कि अगर आपने यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट को बाय किया है अपने अकाउंट के क्रेडिट लिमिट का यूज करके, तो यहाँ पे आप अपने पैसे को ईएमआई में भी कन्वर्ट करवा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आपको इंटरेस्ट लगाया जाता है वो नौ परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट का आपको इंटरेस्ट लगाया जाता है। टेन्योर की बात करें दोस्तों तो आपको तीन महीनों से लेकर अट्ठारह महीनों का यहाँ पे टेन्योर मिल जाता है, यानी ईएमआई को आपको चुकाने का ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसिंग फी की बात करें तो दो परसेंट से लेकर चार परसेंट आपको प्रोसेसिंग फी लगाया जाता है। I hope दोस्तों आप इस वीडियो के साथ बने रहिए, क्योंकि आगे चलकर मैं आपको बिल्कुल लाइव प्रोसेस दिखाऊंगा कि कैसे आप पे लेटर वाले ऑप्शन को यहाँ पे एक्टिवेट करेंगे और थर्टी थाउजेंड तक का आपको यहाँ पे लिमिट कैसे मिल सकता है। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस तरह के कंटेंट मेरे चैनल पे आप देखना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए, घंटी के बेल को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने mobikwik के एप्लीकेशन को ओपन कर दिया है। यहाँ पे मैं अलाउ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों जब आप पहली बार ओपन करेंगे तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको लॉगिन करना होता है अपने मोबाइल नंबर का यूज़ करके। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने लॉगिन पहले ही कर लिया है। उसके बाद दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप यहाँ पे पे लेटर वाले ऑप्शन को आप एक्टिवेट करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको तीस हज़ार तक का क्रेडिट लिमिट मिल सकता है। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का यूज़र इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे दोस्तों जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जिप करके, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जिप का आपको यहाँ पे एक साइन मिलता है और नीचे दोस्तों आप देखेंगे spend now pay later get thirty thousand four. और दोस्तों यहाँ पे जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन दिखाया जाता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको शॉपिंग का ऑप्शन दिखाया गया है। अगर आप यहाँ पे शॉपिंग करते हैं जैसे कि अमेज़न हो गया, मिंत्रा हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, स्नैपडील हो गया, अजियो हो गया, इन सारे कंपनियों के साथ आप शॉपिंग कर सकते हैं अपने इस क्रेडिट लिमिट का यूज़ करके। अब दोस्तों यहाँ पे मैं अगर आपको ट्रैवल सेक्शन पर लेकर चलता हूँ तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आप गोआईबीगो, यात्रा, make my trip, clear trip, इन सारे जगहों पे आप ट्रेन की टिकट कर सकते हैं या किसी भी प्रकार के यहाँ पे ट्रांजेक्शन करते हैं अपने लिमिट का यूज़ करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप फूड सेक्शन में आओगे तो यहाँ पे भी दोस्तों आपको कई सारे कंपनियों को देखने को मिलता है, जैसे कि Zomato, Big Basket, Swiggy, Grofers, Reliance Fresh. यहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं अपने इस क्रेडिट लिमिट का यूज़ करके। यही नहीं दोस्तों, आप जब बिल सेक्शन में आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आप अपने मोबाइल का रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का रिचार्ज कर सकते हैं, डीटीएच का रिचार्ज कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड का भी आप यहाँ पे रिचार्ज कर सकते हैं, या दोस्तों आप ट्रेन की टिकट भी यहाँ पे बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देख लिया कि कितने सारे यहाँ पे आपको बेनिफिट मिलते हैं अगर आप mobikwik का जिप यहाँ पे पे लेटर को आप ऑप्शन को एक्टिवेट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको इतने सारे बेनिफिट मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों अगर हम एक्टिवेट करना चाहते हैं तो सिंपली दोस्तों आपको नीचे एक्टिवेट नाउ पे क्लिक करना होता है। उसके बाद आप यहाँ पे अलाउ करेंगे, फिर से दोस्तों आपको अलाउ करना है, तीन चार बार आपको यहाँ पे अलाउ करना होता है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन भरना होता है। अब यहाँ पे आपको आधार ऑफलाइन ई के वाई सी करना होगा। उसके लिए दोस्तों आप यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको नीचे अपना आधार का नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपके सामने सिक्योरिटी कोड आता है, आप यहाँ पे सिक्योरिटी कोड को डालकर सबमिट करेंगे। सिक्योरिटी कोड को सबमिट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने एक ओटीपी आता है आपके मैसेज के द्वारा और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है, उसको आप यहाँ पे एंटर करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे एंटर किया है तो यहाँ पे मेरे सामने एक मैसेज आता है कि जो आपका आधार कार्ड का नंबर है वो दूसरे नंबर के साथ लिंक है। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले मैंने mobikwik के ऊपर अकाउंट बना के रखा है और वहाँ पे मैंने केवाईसी भी किया है, तो यहाँ पे मेरे को मैसेज आ रहा है। तो चलिए मैं ओके पे क्लिक कर लेता हूँ। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिंपली दोस्तों यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर डालना है, उसके बाद ईमेल आईडी को डालना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऑफर दिखा दिया जाता है, यानी दोस्तों आपको कितना लिमिट मिलता है यहाँ पे आपको दिखाया जाता है। मैक्सिमम दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको तीस हज़ार तक का लिमिट मिल सकता है। और दोस्तों जैसी आपको लिमिट दिखाया जाता है उसके 10 मिनट के बाद दोस्तों आप क्या करना होगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना होगा। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलता है आपका जो जिप बैलेंस है यहाँ पे आपके सामने शो होता है। अभी दोस्तों मैंने एक्टिवेट नहीं किया है क्योंकि दोस्तों मेरे दूसरे अकाउंट पे ऑलरेडी एक्टिवेटेड है, तो यहाँ पे मैं अपने दूसरे आधार कार्ड के साथ एक्टिवेट नहीं कर सकता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी आपका क्रेडिट लिमिट होगा वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आपका जो मेन बैलेंस है यानी वॉलेट पे आपका जो मेन बैलेंस है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों मैं आपके जानकारी के लिए यहाँ पे बता दूं कि जो भी आपको यहाँ पे क्रेडिट लिमिट मिलता है आप देख सकते हैं तीस हज़ार तक का आपको मैक्सिमम क्रेडिट लिमिट मिलता है। और जो भी लिमिट मिलता है उस लिमिट को आप यूज़ करके शॉपिंग करते हैं, खर्च करते हैं तो पंद्रह दिनों का दोस्तों आपको यहाँ पे समय मिलता है जिसके अंदर आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है। तो दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप यहाँ पे अपने लिमिट को यूज़ करते हैं तो आप समय पे पेमेंट कर दीजिएगा दोस्तों, अन्यथा आपको आगे चलकर बहुत सारे प्रॉब्लम भी होते हैं, आपको एक्स्ट्रा पेनल्टी भी देना पड़ता है और जो आपका सिविल स्कोर है उसमें भी गड़बड़ हो सकती है। अब दोस्तों जब आप अपने होम स्क्रीन पर आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत सारे ऐसे सर्विस मिल सकते हैं जो कि आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मान के चलिए आप अपने पैसे को क्रेडिट कार्ड से बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पे क्लिक करके अपने क्रेडिट कार्ड का जो पैसा है उसको बैंक अकाउंट में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जब आप यहाँ पे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आप अपने बैलेंस को यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जो भी आपका बैलेंस यहाँ पे लिंक होगा, जो भी अकाउंट नंबर आपका लिंक होगा उसका बैलेंस आप चेक कर सकते हैं। उसके बगल में दोस्तों आप देख सकते हैं आप यहाँ पे अपने क्रेडिट कार्ड का जो भी बिल है उसको भी आप यहाँ से पे कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं अगर आप अपने किसी भी फ्रेंड को रेफर करते हैं तो यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ का आपको कैशबैक मिलता है। उसके बगल में दोस्तों यहाँ पे आपको और भी कई सारे ऐसे बेनिफिट वाले मेथड देखने को मिल जाते हैं जो कि आप अपने एप्लीकेशन में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों चलिए मैं आपको और भी कुछ चीज़ों को बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे अगर आप सर्विस ऑल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत सारे ऐसे मेथड देखने को मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों मान के चलिए आप मनी ट्रांसफ़र के यहाँ पे आपको बहुत सारे मेथड देखने को मिल जाते हैं। बिल रिचार्ज वगैरह आप यहाँ पे करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे पेमेंट गेटवे देखने को मिल जाते हैं। उसके नीचे दोस्तों आप आएंगे तो यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विस के आपको बहुत सारे ऐसे मेथड देखने को मिल जाते हैं। क्रेडिट कार्ड जोन मिल जाता है। नीचे दोस्तों आप आएंगे तो यहाँ पे ऑफर आपके लिए बहुत सारा यहाँ पे आपके लिए ऑफर है वो आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको और भी कई सारे ऐसे सर्विस मिल सकते हैं। तो दोस्तों आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके बहुत सारे सर्विस का आप यहाँ पे लाभ ले सकते हैं और बहुत सारे चीज़ों को आप इंजॉय कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपको कितना लिमिट मिला।
आई होप दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा होगा तो दोस्तों आप ये सीख गए होंगे कि कैसे आप पे लेटर वाले ऑप्शन को यहाँ पे एक्टिवेट करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपको तीस हजार तक का यहाँ पे क्रेडिट लिमिट मिलता है, उस लिमिट को आप यूज करके एक लाख प्लस ब्रांड के साथ शॉपिंग कर सकते हैं। वहां पे आपको बहुत अच्छे अच्छे ऑफर भी मिलते हैं और जो भी आपका क्रेडिट लिमिट होता है दोस्तों उसको आप पंद्रह दिनों के अंदर चुकाते हैं तो वहां पे आपको जीरो परसेंट यहाँ पे इंटरेस्ट पे करना होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस तरह के कंटेंट मेरे चैनल पे आप रेगुलर देखना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए, घंटी के बेल को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।